सब्सक्राइब करें मेरे चैनल दो नौलेज अड़ा को बेल आइकन प्रेस करें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो फ्रेंट्स मैं प्रदीप यादो आपका मेरे इस चैनल दी नौलेज अड़ा में फिर से स्वागत करता हूं आज मैं बात करने जा रहा हूं स्टैलिस कमेंट बॉक्स की हम एक्सल सीट में या एक्सल किसी सेल में स्टैलिश कमेंट बॉक्स कैसे बनाए इस्टैलिस मिन्स हम उस कमेंट बाक्स का कलर चेंज कर सकते हैं उसमें प्रिचर इंसर्ट कर सकते हैं तो बेसिकली इसमें में डिसक बना सके कहने के मतलब कि कमेंट वर्क्स क्यों करते हैं कि समगेंट कि हमें किक सका अधिक माज़ना देख़ेंगे संग्युट्राइब कोई बीँ में बेख सकते हैं फिर जो कि और लोपर इस वीडियो में अपको गीमेंड बाक्स कर सकते हैं तो आईए जोस्तों बात करते हैं कि हम किसी भी comment box में picture कैसे insert कर सकते हैं तो सबसे पहले comment की बात करते हैं चलिए मैं को यहां पर text लिखता हूँ इस is my house and now आपको इस text comment insert करना है अब कहा करना कि सबसे पहले जो भी आपको name जीख रहा है पहले इसको रिमूव करना है जब भी इसके ऊपर आप mouse ले जाते हैं देन आपको comment box अपियर होता है basically इस video में यह करना गया है कि I have to insert a picture in this comment box वह हम कैसे कर सकते हैं कुड़ा प्रोसीजन में आपको बताने जा रहा हूँ देखें आपको दीख रहा होगा soya height comment इसकर हमने click किया अब आपके क्या करना है comment के box के अंदर कहीं भी आपको click करना है जब आप कहीं ही click करते हैं then आप देख रहा होंगे यहां पर छोटे छोटे आपका circle बढ़ गया है इनके उपर आप अपने mouse के लिए जाएए जैसे ही आपको दीखता है कि दोनों direction में arrow बन के आ जाता है then आपको click करना है right click करना है then you have to go at format comment जब आप format comment में जाते हैं तो आप properties दीख रहा होंगे protection, properties, margin, all tax, point alignment, colors and line आपको click करना है colors and line पे then आप click करना है यहां पर colors पे जब आप colors पे click करते हैं तो यहां पर various colors आपको दिखाई देते हैं इसमें से आप comment box के लिए कोई भी color आप चूज कर सकते हैं suppose मैंने चलिए 10 color select किया है, trace हमने, okay तो इससे क्या हुआ कि जो भी आपका comment box है उसका color change होगी है इससे हम procedure repeat करते है, हमें गया है आपको right click up करना है कि जब जोनों direction में आपको arrow बना हुआ दिखाई दे, then again click format comment again click color, यहां पर आप देख रहोंगे fill effect, यह आपका सबसे most important point है इसमें fill effect, fill effect पे click करेंगे जब आप fill effect पे click करते हैं, then यहां पर देख सकते हैं various style आपको दीख रहा है कि आपको comment box के color को represent करना चाहते है diagonally, vertically, something like this, यहां पर आप texture दीख रहा होंगे, यहां pattern दीख रहा है, यहां पर दीख रहा है picture अब यहां से आपको comfort क्या करना है, इस comment box में पटख लो एक picture इंटा करना है, picture कुछ भी हो सकती है, वो आपके depend करता है, यहां से लिए हम select picture करते है जो मैं ज़िए मैं देखता हूँ picture, मैंने यहां से कोई picture उठा लिया, suppose मैंने उठा लिया, यह वाला picture और मैंने इंसर्ट कर दिया, प्रेस ओके, प्रेस ओके तो आप देख सकते हैं कि आपके comment box में picture इंसर्ट हो चुका है यहां पर आप जो भी रिखना चाहें तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से आप किसी भी comment box में picture को इंसर्ट कर सकते हैं आप यहां पर राइट क्लिक किजिए यहां कर दिए, hide comment जैसे ही आप mouse इसके उपर ले जाएंगे, आपका comment box appear होगा तो इस तरह से किसी भी comment box में आप पिछे इंसर्ट कर सकते हैं इसका save भी change कर सकते हैं everything you can do in this particular comment box तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि आप किसी भी comment box में picture इंसर्ट कर सकते हैं उसको stylist मना सकते हैं तो Thank you for watching this video Please, please, subscribe this channel आप मोलड़ी